Hi friend, welcome in mechanical and fabrication channel 786। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम लोग टी को दोनों साइड के ऊपर neck weld जो flange होते हैं इनका fit up करेंगे। तो इसको स्केयर कैसे किया जाता है, राइट एंगल के साथ विदाउट लेवल के कैसे लगाया जाता है, आज मैं आपको ये सिखाऊंगा और elbow को भी flange लगा के दिखाएंगे। तो आज fit up करने का तरीकाकार दिखाऊंगा आपको इस वीडियो के अंदर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो flange हम लोगों ने लगाना है उसको लगाते हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने किया क्या है, सबसे पहले हम लोगों ने जैसा कि आपको वीडियो के अंदर नज़र आ रहा है, ऊपर वाला एट होल्ड वाला जो flange है आठ सुराखों वाला, इसके साथ हम लोगों ने टी के फेस के साथ ऊपर वाले flange को सबसे पहले स्केयर किया है। इसको बोलते हैं स्केयर करना। स्केयर करके इसको fit up करवाया है। तो हम लोगों ने क्या किया है, राइट एंगल के साथ नीचे एक राइट एंगल रखा है और एक ऊपर राइट एंगल रखा है। दोनों राइट एंगल को आंखों के साथ विजुअली स्केयर किया है। इस तरीके के साथ flange का लेवल बिल्कुल मेंटेन रहता है और होल स्केयर बिल्कुल ज़बरदस्त रहते हैं। तो हम लोग टी के साथ flange लगाते हैं इस तरीके के साथ। इस तरीके से हम लोगों ने टैकिंग करवाई एक साइड के ऊपर और दूसरी साइड के ऊपर हम लोगों ने टैकिंग करवानी है। तो मैंने वो टैकिंग इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि मैं वीडियो को थोड़ा सा शॉर्ट करना चाह रहा हूँ। तो इस तरीके से हम लोग टी के साथ इसकी 90 चेक कर लेंगे, स्केयरिंग चेक कर लेंगे। होल स्केयरिंग हम लोगों ने देख ली है। तो हम लोग क्या करेंगे, इधर टैकिंग करवाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग एक ही टांका लगवाएंगे टॉप साइड के ऊपर, टैकिंग करवाएंगे टॉप टैकिंग, और उसके बाद गैप मेंटेन करेंगे। इसका गैप मेंटेन करने के लिए हम लोग गैप राड दूसरे का भी यूज़ करते हैं। तो इसको हम लोग इस तरीके से गैप राड मेंटेन करेंगे कि सबसे पहले स्क्रू ड्राइवर इसके अंदर देंगे और गैप राड को थोड़ा फ्री करेंगे और टैकिंग करवा देंगे। इस तरीके से हम लोगों ने वन साइड का flange जो है वो टैकिंग करवा दिया। इस साइड को हम लोग अभी नीचे ले आएंगे और जो टॉप वाली साइड है उसको उसके ऊपर भी flange लगवाएंगे। उसको flange कैसे लगवाएंगे, हम लोग सबसे पहले ये दोन, दोनों साइड के ऊपर इसकी स्केयरिंग देख ली है हम लोगों ने और गैप चेक कर लिया है। तो हम लोग इसकी टैकिंग करवा लेते हैं और इस साइड को डाउन साइड पर ले आएंगे और टॉप साइड के ऊपर flange स्केयर करके लगवाएंगे। तो दोस्तों इधर से आपने थोड़ा सा गौर से देखना है कि ये एट होल हैं, तो हम लोग इसके चार होलों को स्केयर करेंगे राइट एंगल के साथ। तो राइट एंगल रखेंगे सबसे पहले होल्स के ऊपर ये इस तरीके से, और होल्स को, होल की जो वाल होती है, किनारी होती है, उसके ऊपर राइट एंगल रखेंगे चारों होलों के, और इस तरीके से जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ इस तरीके से आप लोग स्केयर करेंगे। और इस तरीके से राइट एंगल नीचे वाली साइड के ऊपर रखेंगे। राइट एंगल रख के आप लोगों ने इसकी टॉप साइड के ऊपर गैप राड रखना है। तो हम लोग इसकी टॉप साइड के ऊपर गैप राड रखेंगे ताकि गैप मेंटेन रहे, आरटी जॉइंट है। तो हम लोग इसके ऊपर इस तरीके से flange रख देंगे। flange रखने के बाद हम लोग क्या करेंगे, एक और राइट एंगल लेंगे, उसके साथ नीचे वाले राइट एंगल को स्केयर करेंगे आंख के साथ ही, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। तो आप लोगों ने इस तरीके के साथ इसको स्केयर करना है। ये रोल करना है और इसमें आप लोगों ने क्या करना है, flange के अंदर से ओवरलैप को लाजमी निकालना है ताकि ओवरलैप बिल्कुल ना आए, नहीं तो क्वालिटी में रिजेक्ट हो जाएगा और आपका जो fit up है वो भी रिजेक्ट हो जाएगा, रिजेक्टेड ही समझा जाएगा क्योंकि वो वेल्डिंग नहीं होगा, ओवरलैप आ जाएगी जॉइंट के अंदर और ओवरलैप जॉइंट के अंदर नहीं देनी चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग इसका स्केयर करवा कर इसको राइट एंगल के साथ अच्छे तरीके से देख के स्केयर करके हम लोग इसको एक fit up दे लेंगे, एक टांका दे लेंगे सबसे पहले। तो हम लोग इसको सबसे पहले स्केयर को आपने अच्छे तरीके से देखना है क्योंकि हम लोग लेवल नहीं कर रहे। लेवल करने से ये होता है कि जो हमारा flange है वो स्टंटली लेवल में चला जाता है और दोनों होलों को हम लोग लेवल कर लेते हैं। लेकिन स्केयर में हम लोग अगर हम लोगों ने थोड़ी सी भी मिस्टेक कर दी तो दोनों फ्लैंचेस का जो लेवल है वो आउट हो जाएगा। इसमें आपने स्केयर बिल्कुल विजुअली देख के अच्छे तरीके से करना है। इसका रिज़ल्ट जो है वो लेवल करने से ज़्यादा बेटर तरीके से आता है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ कि जो स्केयर करने का तरीकाकार है इससे लेवल की निस्बत अच्छा रिज़ल्ट आता है, जिसलिए हम लोग स्केयर को रेफ़र करते हैं कि स्केयर करना अच्छा होता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने एक टैंक टांका लगवा दिया इसके ऊपर। अभी हम लोग दूसरा टांका भी लगवाएंगे, टैकिंग करवाएंगे गैप को, गैप राड के साथ। तो और गैप को मेंटेन करना है, स्क्रू ड्राइवर को जो आपने इसके अंदर प्रॉपर तरीके से देकर टांके लगवाने हैं, गैप को फ्री रखना है। फोर एम एम जितना भी आपका डब्ल्यू पी एस आपको अलाउ कर रहा होगा उतना ही आपने इसके अंदर गैप देख कर देना है। और उसके बाद आपने, क्योंकि अभी ये एक स्पूल बन चुका है, दोनों तरफ flange लगवाए हैं, तो इसके एक और तरीकाकार होता है चेक करने का, वो ये होता है कि आप मीटर टेप के साथ तीन साइड से इसको चेक कर लें। अगर डायमेंशन इक्वल आ रही है तो इसका मतलब ये हुआ, जैसे ये मैं चेक कर रहा मेरा फ्रेंड, तो आपने इस तरीके से तीनों साइड के से मीटर टेप के साथ इसको चेक कर लेना ताकि आपकी जो डायमेंशन है वो सेम है और आपका जो fit up है वो बिल्कुल एक्यूरेट है। तो एक्यूरेट fit up ही होना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोगों ने नाइन्टी अभी इसकी चेक कर ली है। अभी हम लोग इसको टैकिंग करवा देंगे और टैकिंग करवा कर हम लोग इसको वेल्डर के हवाले करेंगे। तो ये हम fit up का तरीकाकार था जो आज मैंने tee के दोनों तरफ से neck weld flange लगाने का तरीकाकार आपको बताया। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। नेक्स्ट जो है वो मैं आपको elbow के साथ टेढ़े मेढ़े स्पूल के साथ भी स्केयर करने का एक तरीकाकार सिखाऊंगा इसी वीडियो के अंदर। तो चलिए उसके ऊपर भी चलते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए अभी हम लोग ये देखें, हम लोगों ने ये एक elbow है, ये एक लंबा स्पूल है, तो हम लोगों ने इसको टेढ़ा मेढ़ा ही रखा हुआ है, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं, स्केयर कर रहे हैं pipe की वाल के साथ। जिस जगह पे मैं pipe दिखा रहा हूँ उसकी जो वाल है उसके साथ हम लोग इसको स्केयर कर रहे हैं और स्केयर करके हम लोगों ने इसको fit up करवाया। तो ये भी एक तरीकाकार होता है कि हम लोगों को हैवी स्पूल्स को लिफ्टिंग करने से पहले या उसके ऊपर रिगिंग करवाने से पहले स्केयरिंग के साथ, स्केयर करने के साथ हम लोग उसके flange को लेवल करा के टांके लगवा सकते हैं, टैकिंग करवा सकते हैं। हम लोगों को वेट उठाने पे भी बचत हो जाती है। तो इस तरीके से हम लोग स्केयरिंग को रेफ़र करते हैं कि स्केयरिंग करना और लेवल करने से बहुत ज़्यादा इजी होता है। इसमें क्या होता है कि हम लोगों ने सिर्फ अपनी आई विजुअल लेवल जिसको बोलते हैं उसको इंक्रीज़ करना होता है कि हम लोगों को पता चलना चाहिए कि किस जगह के ऊपर हमारा अंदाज़ा ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसका स्केयर करके लेवल करवाते हैं। तो 90 इतने बड़े स्पूल की, तो ये अब हम लोगों ने बड़े एंगल के साथ इसकी 90 भी चेक कर ली elbow की। बेशक टेढ़ा मेढ़ा पड़ा है, 90 तो इक्वल होनी चाहिए। तो इस तरीके से 90 करवा के हम लोगों ने elbow के इस बड़े स्पूल के साथ टैकिंग करवा दिया। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर दिलचस्प वीडियो के साथ। Thank you very much, bye bye.